तो चलिए देखते हैं कि question no.1 है सबसे पहला और इसमें क्या पहा गया है देखे पहा गया है sin square 5 by 6 sin square 5 by 6 का आ गया है plus cos square 5 by 3 plus cos square 5 by 3 फिर का गया है minus 10 square minus 10 square 5 by 4 minus 10 square 5 by 4 is equal to minus 1 by 2 is equal to minus 1 by 2 ये चीज जो है आपको भूफ करना है ठीकिट तो LHS से स्टार्ट करना है हमको RHS में इस चीज को जो है पूफ करके दिखा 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 है कैसे करेंगे उस पर ज्यां देजी लिखेंगे सबसे पहले LHS ठीक है और sin square 5 by 6 5 by 6 याने कि sin 30 degree और sin 30 degree का मान की तरह होता है 1 by 2 और चुकिए square है तो 1 by 2 का whole square लग जाए प्लस cos square 5 by 3 5 by 3 मतलब cos 60 degree और cos 60 का मान होता है 1 by 2 ही होता है उसका भी square है माइस अब 10 by 45 5 by 4 मतलब 10 by 45 बेगी और 5 by 4 मतलब 10 by 45 बेगी और 10 by 45 का मान कितना होता है 1 तो उसका value 1 हो जागा 1 का यहां पर यह square हो जाए ठीक है इसको भी square करेंगे तो 1 by 4 इसको भी करेंगे तो 1 by 4 और एक है माइनस 1 ठीक है इस तरह से है तो 1 by 4 प्लस 1 by 4 यह जूट करके हो जागा 1 by 2 और माइनस 1 तो यह हो गया तो यह भी आपका यहांसा solution हो जागा नहीं तो simple LCM लेकर तो भी आप कर सकते हो कहीं कोई दीक करते हैं ठीक है तो यह जो है minus 1 by 2 आगिया और फैर्ली हमारा जो है यह RHS आगिया ठीक है यह क्या जागे रहा RHS आगिया RHS आगिया RHS और यह हैंस प्रूवव लोगिया ठीक है यह जो प्रूव कर लेको आगिया था आगिया था आगिया था आगिया जागिया